जम्बूद्वीपे भरतखंडे आर्यावर्ते भारतवर्षे। जम्बू टॉक्स देखने वाले हमारे सभी दर्शकों का बहुत स्वागत, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ निधीश गोयल, करता हूं आप सभी का यथोचित अभिवादन। आज हमारे साथ में जो शख्सियत आज के इस टॉक में रहने वाली है, उनका परिचय आपको दूं उससे पहले हमें थोड़ा सा मालूम करना चाहिए अपने इस विश्व के बारे में, जिसके बारे में हम लोग सुनते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ, शीत युद्ध हुआ, दुनिया किस पक्ष में झूल रही है। आज हम कई बार एक टर्म सुन रहे हैं, that is super power and विश्वगुरु। ये विश्वगुरु की टर्म बार बार क्यों आ रही है? रीजन क्या है? केवल इसका रीजन इतना ही है कि भारत की इमेज जो है वो वर्ल्ड में बढ़ रही है। क्या वाकई में इमेज से ही कोई बहुत बड़ा मतलब होता है? अगर इमेज से ही इतना बड़ा मतलब होता है तो बहुत अच्छा सुंदर बन करके और बहुत ज्ञान विज्ञान की बात करके और आप दुनिया को जीतने के लिए निकल जाइए, क्या ऐसा हो पाएगा? क्या ऐसा हो सकता है? तो जब हम जैन समाज की बात करते हैं, बौद्ध समाज की बात करते हैं, या फिर शुद्ध वैष्णव समाज की बात करें जो हिंसा में विश्वास नहीं करता, तो क्या वाकई में पूरा दुनिया उसे अपना लेगी? तब तक नहीं जब तक कि आपके अंदर वो गीत जो आता है ना कि आरंभ है प्रचंड बोले मस्तकों के झुंड, आज जंग की घड़ी की तुम गुहार दो। तो ये महाभारत, ये रामायण हमें क्या सिखाती है? Basically it's not only about image, हमें अपनी शक्ति की बात करनी पड़ेगी। अभी अभी नवरात्रि पूरा हुआ है, भगवान श्री राम का सूर्य तिलक हमने देखा है, तो क्या ये श्री राम जिन्होंने कभी धर्म का मार्ग नहीं छोड़ा और कभी किसी अधर्मी को भी नहीं छोड़ा, तो हमें समझ में आना चाहिए कि एक्चुअली वर्ल्ड का या तो सुपर पावर स्टेटस जिनके पास में था वो शिफ्ट हो रहा है, और न केवल भारत की इमेज बल्कि भारत की एक्चुअल पावर जो उसके शस्त्र और शास्त्र दोनों में निहित है, उससे भी दुनिया का परिचय हो रहा है। Israel और Iran के बीच में तनातनी, रस्साकशी, वॉर तो मैं इसे डायरेक्टली नहीं कहूंगा because अब Israel के साथ में जो चीज चल रही है वो उसे वॉर की संज्ञा पर्टिकुलरली नहीं दी जा सकती, लेकिन फिर भी जो हो रहा है वो बहुत बड़ा है। आइए इसके बारे में बात करते हैं। हमारे साथ में इस समय मौजूद है स्टूडियो में desh Kapoor ji from the Drishtikon dot com. आपका एक बहुत ही फेमस न्यूज़ लेटर है दृष्टिकोण के नाम से, और बहुत अच्छा काम आप कर रहे हैं। You are in US right now. Desh ji, ये पहली बार आप जम्बू टॉक्स में पधारे, आपका बहुत स्वागत, अभिनंदन सर।
धन्यवाद निधीश जी, आपके शो में आने बुलाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
सो, देश जी, आपके तो नाम में ही देश है, आप विदेश में हैं लेकिन आप देश लेकर के बैठे हैं। ऐसा कहते हैं ना, स्वामी रामतीर्थ कहते थे कि मैं चलता हूं तो पूरा भारत मेरे साथ चलता है, तो आप एक भारत वहां पर समा करके लेकर के बैठे हैं। सो, क्या लग रहा है आपको बेसिकली ये जो Israel और Iran के बारे में बात चल रही है, जो मैंने प्रस्तावना में कहा कि हमें इससे क्या मतलब है, because हम जब राष्ट्र प्रथम की बात करते हैं, नेशन फर्स्ट की बात करते हैं, तो हमें हमारी बात करनी पड़ेगी।
हम्म।
तो Israel Iran से सुपर पावर स्टेटस में आज के इस, मैं शुरुआत में बता दूं हमारे दर्शकों को कि आज के हमारे कार्यक्रम का मोटा मोटी सार यही निकलना निकालना हम चाहते हैं कि सुपर पावर स्टेटस ये पैराडिगम कहाँ शिफ्ट हो रहा है और भारत को इससे क्या मिलने वाला है।
हम्म।
Your opening remarks Desh ji.
Thank you. देखिए, ऐसा होता है कि uh, कि जितनी बड़ी इकॉनमी होती है उतना बड़ा दायित्व भी होता है और उतनी बड़ी सिक्योरिटी की चुनौतियां भी होती हैं। क्योंकि जो इंसान एक एक झोपड़पट्टी में रहता है उसकी तो झोपड़ी खुली रहती है, उसके कोई सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि कोई आएगा ही नहीं वहाँ से कुछ चुराने के लिए। पर जैसे जैसे अगर वो घर बनाता जाए और बड़ी मैंशन ले ले, बहुत बड़ा आ, वो अपना बंगला बना ले, तो उसको सिक्योरिटी रखनी पड़ती है। सिक्योरिटी इसलिए रखनी पड़ती है क्योंकि बाहर का इंसान आके उसकी चीज़ें हड़प सकता है। ये भारत ने देखा है। हम भारत ने शुरू से ये देखा है कि कैसे जब भारत के पास काफ़ी पैसा था तो दुनिया भर से you know आतताई आते थे हम पे हमला करने के लिए और यहाँ से बहुत कुछ लूट के लेकर गए। तो हमारा जो पतन हुआ उस समय, उसका कारण ये नहीं था कि दूसरे हमसे बहुत तेज थे, ये था कि हमने खुद का ध्यान नहीं किया। क्योंकि अगर हमने खुद का क्योंकि ये किसी ने कहा है कि you know world is in a perennial state of war, so there is no such thing as a peace time and a war time. World is in a, a perennial state of that war. In fact, uh, जो अगर हम देखें जिस तरह से uh, मेरा ये मानना है कि ग्लोबल ग्लोबल नॉर्थ जिसे हम कहते हैं versus global south, global north का जो uh, uh, जो रिचेस हैं, जो वेल्थ हैं, वो वो आई ही इसीलिए क्योंकि they have created structures, they have created ways to plunder the global south. ये तब की बात नहीं है जब कॉलोनियलिज्म थी, ये कॉलोनियलिज्म आज भी चलती आ रही है। इनफैक्ट एक by one you know estimate every one dollar which is donated in Africa by the global north, global north takes out uh, $14 out of that place. So between uh, 19 uh, after World War II till now, uh, Africa से roughly around 150 trillion dollars लूटे जा चुके हैं या वहाँ से जा चुके हैं। तो अगर हम ये देखें, अगर अगर हम ये देखें कि जैसे आ, कोई मेरे से बात कर रहा था अबाउट ब्रिटेन, तो मैं ये कह रहा था कि ब्रिटेन ने इंडिया से ही सिर्फ 45 ट्रिलियन डॉलर्स चुराए थे। ये एक फिगर है, राइट?
जी।
45 ट्रिलियन डॉलर्स इंडिया से प्लंडर करके लेके गए थे। आज उसकी जीडीपी 3 ट्रिलियन डॉलर से भी कम है। अगर ये एक कॉर्पोरेट कॉर्पोरेशन होती तो it would have been the history's biggest loser of shareholders wealth,
Hmm.
right?
Exactly, very very right.
In fact हम ये ये फिगर 45 ट्रिलियन डॉलर का हम कोट तो कर देते हैं, पर उसी स्टडी का एक और भी निष्कर्ष था। वो निष्कर्ष ये था कि 2003 तक जितनी इंडिया की जीडीपी थी, अगर 45 वो उतनी लूटमार ना की होती और इंडिया कभी वो कॉलोनियल पावर के अंडर ना आई होती ब्रिटिश के, तो इंडिया की जीडीपी 2003 की जो जो हमारा जीडीपी का वो फिगर था, उससे 232 ट्रिलियन डॉलर ज्यादा होती।
जी।
फॉर कॉन्टेक्स्ट, यूएस का टोटल जीडीपी 23 ट्रिलियन डॉलर है। अगर ब्रिटेन ने भारत पे राज ना किया होता तो भारत की जीडीपी आज यूएस से 10 गुना ज्यादा होती।
हुँ। ग्रेट।
तो आप ये समझ रहे हैं कि कि आ, किसी के अधीन आना कितनी बड़ी you know वो चीज होती है। हम कितना कितना पीछे जा वो चले जाते हैं।
त्रासदी है, त्रासदी। हुँ।
तो तो इस ये संदर्भ मैं इसलिए बांध रहा हूं क्योंकि जब तक हम खुद का, जैसे आपने कहा कि हम खुद का अगर इंटरेस्ट नहीं देखेंगे तो कोई हमारा इंटरेस्ट देखने के लिए नहीं आ रहा।
Very right.
तो ये ये हमें ही देखना पड़ेगा। और जहां तक विश्व गुरु और सुपर पावर ये सब की बात है, ये ये इमेज की बात है ही नहीं।
हुँ।
अगर ये सिर्फ इमेज की बात होती तो क्या बात थी, तो तो बहुत होता।
एग्ज़ैक्टली। हुँ।
तो आ, ये जैसे you know जब एक पावर जब जाती है uh, वो कुछ भी uh, वो कहीं पर भी जाने की कोशिश करती है तो उसके पीछे काफी फोर्स हो तभी कोई काम वो कर सकती है। ऐसे कोई पूछता भी नहीं है उनको।
ठीक बात। हम्म।
तो तो इसीलिए जब मोदी जी अगर जाएं कहीं पर और बात करने जाएं किसी चीज के बारे में या किसी you know power के साथ या किसी कंट्री के साथ, तो they have to सी के जो डिफरेंशियल है ऑफ पावर वो क्या है और उससे like what like what strength does PM Modi come with, तभी वो उनकी या तो बात मानेंगे या नहीं मानेंगे। पिछले कुछ सालों में ये हुआ है कि इंडिया ने अपना इंटरेस्ट रखते हुए, अपनी एक पहचान रखते हुए एक ऐसा आ, ऐसे अलायंसेस बना दिए हैं, ऐसे ट्रेड ग्रुप्स बनाए हैं जिससे इंडिया डिफरेंट जो रीजन्स हैं उन पे इम्पैक्ट कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल मेरी नज़र में I think जितना मैंने समझा है, पढ़ा है, सबसे ब्यूटीफुली, मतलब जियोपॉलिटिकली अगर मैं देखूं, सबसे ब्रिलियंट अगर मैं कोई एग्जांपल देख सकता हूं तो वो है international north south transport corridor जो है, जो इंडिया ने बनाया, I N S T C जिसे कहते हैं।
जी।
That starts from like Russia, goes all the way to Europe, comes down to Chabahar. Now इसकी ब्यूटी ये है कि जब ये जाता है नॉर्थ की तरफ तो अजरबैजान से होके जाता है, और उसका एक और आ, वो है पार्ट है जो आर्मेनिया से गुजर के जाता है। Now Armenia जो है अजरबैजान के साथ बहुत बहुत बुरे वो संबंध हैं दोनों के, इतने बुरे हैं कि अजरबैजान ने आर्मेनियंस का बार बार जेनोसाइड किया है, जिसमें टर्की भी इन्वॉल्व रहा है। Now Iran is actually Shiite country, Azerbaijan is also a Shiite country, Armenia is a Christian country.
जी।
तो ईरान जो है इस पूरे चक्रव्यूह में वो है आर्मेनिया के साथ, Azerbaijan is with Israel.
Hmm.
So you understand, so India जो है वो ईरान से चाबहार से वो पूरा वो लेकर वो रोड का एक का रूट लेकर आर्मेनिया तक लेके जा रहा है। आर्मेनिया और ईरान के बीच में सिर्फ 44 किलोमीटर्स का एक बॉर्डर लगता है, दोनों तरफ अजरबैजान है। आ, तो तो वो आर्मेनिया को एक you know वो ओशन का एक राउट देना, क्योंकि वो लैंड लॉक कंट्री है, that is a big deal for Armenia. In fact India ने कई कई लोगों का ये भी कहना है कि, और कुछ एविडेंस मिला मिलता है इन रिपोर्टिंग कि इंडिया ने आर्मेनिया को काफी आर्म्स एंड एम्यूनिशंस भी दिए हैं इस पूरे वॉर के लिए।
hmm.
तो अगर आप उसको देखो कि एक तरफ से तो आ, वो राउट जाता है, आ, वो रोड जाती है from Iran to Azerbaijan to to Russia to Europe, और दूसरी तरफ से आर्मेनिया की तरफ भी जाती है। ये कैसे इंडिया ने संभाला है वो हमारे जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स जानते हैं,
<laughs>
राइट right. और इसमें एक तरफ इंडिया Israel के साथ भी काम कर रहा है और दूसरी तरफ ईरान के साथ भी काम कर रहा है। ये बहुत जरूरी है क्योंकि चाबहार जो है वहां पर अब अफगानिस्तान भी इन्वेस्ट कर रहा है। तो इंडिया के लिए जो चाबहार जो है, ईरान जो है, वो that is extremely important.
हम्म।
तो तो इसीलिए ये जो पूरी वॉर जो चल रही है Israel और ईरान की, इसमें इंडिया एक साथ कोई ऐसा नहीं होगा कि किसी एक का पलड़ा भारी करेगा, उसके लिए दोनों इंपॉर्टेंट हैं जियोपॉलिटिकली, और दोनों का, का अपने अपने समय पे साथ देगा।
हम्म।
क्योंकि आ, मेरा ये मानना है, अब मैंने इस पे एक आर्टिकल भी लिखा था कि कि this is a time for geopolitical surgeries, not for hacking.
hmm.
मतलब आप एक आ, वो फावड़ा लेके नहीं आ, ये काम नहीं कर सकते, या कोई आ, वो बहुत बड़ा चाकू लेकर ये काम नहीं कर सकते। It's time for using scalpel, event to event, time to time, you know, conflict by conflict, geopolitical strategies decide होती हैं।
ji.
और इसमें ऐसा नहीं है कि कोई तुम्हारा दोस्त है पक्का और कोई तुम्हारा दुश्मन है पक्का।
हम्म।
That is how the Indian way is now, which is very very effective, because यही एक तरीका है।
आपने अभी जो इंडियन वे ये बोला ना, अभी एस जयशंकर जी की किताब भी आई थी द इंडिया वे।
uh,
सो हम थोड़ा सा हम इस पर अभी यहाँ के साथ साथ में, because अभी तक यूएस को हम लोग लाए नहीं है इस पिक्चर में, तो मैं वो भी एक बार आ, अपने दर्शकों के साथ में ये इस बात आपके माध्यम से साझा करेंगे कि जब Israel की बात आती है तो बड़ा ये किया आता है कि साहब Israel एक छोटी सी कंट्री है, लेकिन देखिए उसने पैलेस्टाइन के साथ में कितना संघर्ष कर लिया।
हम्म हम्म।
उसके साथ में 40 साल पहले जब सात पड़ोसी मुल्कों ने उस पर आक्रमण किया तो सात दिन के अंदर उसने युद्ध जो है वो निपटा दिया था, सबको हरा दिया था। ये सुनने में बहुत ऐसा लगता है कि वो मतलब हनुमान जी वहां आ गए हैं, महाबली भीमसेन वहां पर आ गए अपनी गदा लेकर के कि घुमाया और सबको निपटा दिया कर गया। लेकिन जो बैक पावर है, who is that back power? क्या अगर अमेरिका का पीछे पीठ पे हाथ हट जाए तो Israel अकेला है? और ईरान की हिम्मत कैसे हुई अभी अटैक करने की? क्या अमेरिका अपनी पोजीशन से, इलेक्शंस भी आ रहे हैं, you are there in US, तो उस यूएस पॉलिटिक्स को भी हमें समझना चाहिए कि यूएस के हाथ से पोजीशन छिटक रही है क्या, और क्या इसके पीछे जो रशिया यूक्रेन युद्ध हुआ वो रीजंस भी शामिल है क्या?
अब बड़े अच्छे क्वेश्चन आए और काफ़ी सारे आपने एक साथ पूछे। मैं इसको <laughs> आ, मैं इसको थोड़ी दो तीन चीज़ें जो फैक्ट्स हैं वो मैं रख देता हूँ।
जी प्लीज।
पहला तो ये है कि ईरान के साथ डील जो थी वो पहले ओबामा ने की थी against the advice of the Republicans. Donald Trump जब आए तो उन्होंने वो वो डील को ख़त्म करने की कोशिश की थी। और ये भी सच है कि पिछले साल आ, आ, ये पिछले एक दो सालों में आ, जो बाइडन हैं उन्होंने करीब करीब लोगों का कहना है between ten to almost forty billion dollars Iran को आ, दिए हैं in in different ways. So अगर तो वो Israel के बिल्कुल साथ में हैं तो उन्होंने ईरान को इतने सारे पैसे क्यों दिए?
एग्जैक्टली।
और कईयों का ये कहना है कि a lot of that money was actually used to finance the attack on Gaza. तो ये हमें समझना पड़ेगा कि जो यूएस है वो भी अंदर से काफ़ी बदल रहा है और अंदर से काफ़ी टूट रहा है। वो एक मोनोलिथ नहीं है। अगर हम कभी बैठ के आराम से यूएस के अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं उसके बारे में बात करें या यहाँ की पॉलिटिकल स्ट्रक्चर्स के बारे में बात करें तो समझ में आएगा कि यहाँ कितने अपने आप में कितनी वो द्वंद चल रहे हैं। क्योंकि मेरा खुद का ये मानना है, मैं काफ़ी बार ये बात कह भी चुका हूँ और अपने लिख भी चुका हूँ अपनी न्यूज़लेटर में कि अगर by end by next year या by end of this year और by next year after the elections अगर यूएस में डेमोक्रेसी जैसे है बरकरार रहती है तो you should be very surprised and shocked, because मुझे नहीं लगता कि यहाँ डेमोक्रेसी वैसी रहेगी जैसी है।
ji.
और ये ये भी मेरे को बहुत बड़ा you know pleasant surprise होगा कि अगर यहाँ अगले साल तक कोई वर्जन ऑफ सिविल वॉर ना हो तो, क्योंकि यहाँ जो डिफरेंसेस हैं इतने ज़्यादा स्ट्रांग हो चुके हैं यहाँ के जो अ, जो तनाव हैं बिटवीन डिफरेंट ग्रुप्स वो इतने स्ट्रांग हैं कि मैंने ऐसा कभी देखा नहीं है किसी भी कंट्री के अंदर।
हुँ।
और यहाँ पर so there are different forces which have been like which are working.
जी।
उसमें बाहर के भी हैं, अंदर की भी हैं, हर जगह की फोर्सेस हैं। तो इसलिए अगर Israel के साथ अगर यूएस का देखें तो डिपेंडिंग ऑन के कौन सी कौन सी पार्टी है पावर में, वो डिपेंड करता है कि Israel को कितना बैक कर रही है। See, inherently the US politics always backs Israel because Israel is the front. पर ऐसा नहीं है कि वेस्ट ने हमेशा Israel को एक एक रेड कार्पेट दिया हुआ है या कार्ट ब्लांच दिया हुआ कि आपको सब कुछ मिल जाएगा, ऐसा नहीं है।
हुँ।
शायद उन्होंने जब ये पैलेस्टीन का इशू रखा, जब You know Britain ने जब बनाया ये लाइक Israel का काम, तो उन्होंने पैलेस्टीन का इशू रखा ही इसलिए था क्योंकि ये कॉन्फ्लिक्ट रहे, जैसे इंडिया और पाकिस्तान का कॉन्फ्लिक्ट रहे।
हुँ, हुँ।
ये कई लोगों का, कई एक्सपर्ट्स का मानना है। अब Israel की ये आ, समझदारी थी कि जब वो बने तो उनको समझ में आ गया था कि कि हमारे लिए एक एग्जिस्टेंशियल प्रॉब्लम है। अब उनको तो रखना तो था Israel को, पर Israel को पूरी पावर नहीं देनी थी because जो इजरायली जो लॉबी है within the West, it is like it can be quite strong and it is quite strong. ऐसा नहीं है कि कि उनका कोई पावर नहीं है। और मैं आ, मैं ये बुरी तरह से नहीं बोल रहा, मतलब लाइक ये उनका एक एक स्ट्रेंथ है, उनके अपने मेहनत की कमाई है जो हर जगह जाकर वो अपने आप को स्थापित करते हैं, जैसे भारतीय स्थापित करते हैं, वो अपने आप को एक पॉलिटिकल पावर भी बनाते हैं।
हुँ। ठीक।
तो उस तरह से अगर देखा जाए तो यस, यूएस का एक बैकिंग तो है, ऐसे ही वेस्ट की बैकिंग, because अभी भी जब ये अटैक्स हुए Iran के तो यूएस, यूके और फ्रांस ने you know Israel को हेल्प किया था।
बिल्कुल।
तो ये ये तो मानने वाली बात है। बट ऐसा नहीं है कि पूरा उनको कार्ट ब्लांच दे दिया गया है। मतलब मैं आ, जैसे सपोज मैं आपके आ, वो बात करता हूँ अबाउट द न्यूक्लियर रिएक्टर, जिसके बारे में इतनी बात होती रही है आज तक, you know like Iran में।
जी।
आपको पता है कि Iran के जो पहले दो न्यूक्लियर रिएक्टर्स थे उनका नाम था I R one and I R two.
Okay.
They were given by Pakistan. Pakistan का जो रिएक्टर था P one and P two, that was those designs and everything else. In fact बहुत सारा उसका पार्ट्स जो थे they were given to to Iran.
As and they were renamed as IR one and IR two. दो हज़ार दस में जब स्टक्सनेट का जो अटैक हुआ था, जो वायरस, कंप्यूटर वायरस का जो अटैक हुआ था on one of the nuclear this thing, that was on IR one.
ji, ji, ji.
Today Iran has IR six and IR eight versions, मतलब like much more. IR six version जो थी वो I R to की पांच गुना ज्यादा वो न्यूक्लियर फिसाइल मटेरियल बना सकती है। तो और ये सब जो हुआ, ये सब यूएस और वेस्ट के नाक के नीचे हुआ।
हुँ।
हम कभी इस पे भी बात कर सकते हैं कि पाकिस्तान को न्यूक्स कैसे दिए you know America ने, और वो वो क्या था, क्या प्रोसेस था जिससे मिले, कैसे उन्होंने ना ही सिर्फ लाइक ईरान को दिया न्यूक्स, उन्होंने नॉर्थ कोरिया को भी न्यूक्स दिए।
जी, बहुत बड़ी बात।
तो ये जो है ये नाटक करना कि अरे उनको कैसे मिल गए और हम डील करेंगे, उनका न्यूक्लियर ये कर देंगे, दिए तो आप ही नहीं थे, आपको पता था कि क्या हो रहा है।
हुँ।
और वो जब वो उसका ए क्यू खान का जब वो कहते हैं खान बाजार निकला बाहर वो न्यूक्स का, तो तो लोग हैरान हुए होंगे, हम तो हैरान नहीं हुए क्योंकि हमें तो पता था कि क्या चल रहा है, बहुत सालों से क्या चल रहा था, वो सबको पता था। But see the thing is, so अगर मैं न्यूक्लियर साइड पे देखूं तो तब भी यूएस ने अपनी आंख बंद करके साइड पे अपना मुंह करके उनको जाने दिया, उनको देने दिया न्यूक्स, उनको न्यूक्स मिले, यूएस ने कुछ नहीं किया।
जी।
और यही प्रॉब्ली रीजन था कि क्यों Israel इंडिया को हेल्प करना चाहता था to bomb Kahuta, because that would have been the next step to give it to Iran. So Iran के पास न्यूक्स आए from Pakistan, all under the छत्र छाया of US and the West, because वो नेटो से चुराए हुए सारे के सारे वो डिजाइन्स थे। एंड जो ईरान के पास पिछले कई सालों में जो पैसे आए हैं, पिछले दो तीन सालों में जो पैसे दिए हैं, वो भी यूएस ने दिए हैं। तो इसीलिए अगर मैं देखूं, अगर मैं इस पूरे पर्सपेक्टिव को देखूं, तो मेरे को ये लगता है कि यूएस हेल्प तो करेगा, पर वो पूरी तरह से उसको सपोर्ट भी नहीं करेगा वो हंड्रेड परसेंट।
हुँ।
ये जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको जारी रखेगा। अब ईरान ने इतना बड़ा स्टेप क्यों लिया, उसका जो जो मुझे समझ में आ रहा वो ये है कि Iran Iran और रशिया के बीच में एक ट्रांजैक्शनल संबंध रहा है हमेशा।
हम्म।
रशिया इज़ मतलब बहुत साल पहले like Russia was like against Iran but over time पिछले कई सालों में specially during the time of you know जब वो सोवियत अफगानिस्तान जब लड़ाई चल रही थी तो सोवियत यूनियन और इनफैक्ट रशिया ईरान और India were backing Northern Alliance against the Taliban. तो तो इंडिया हमेशा ईरान के साथ काम किया है for things which are happening in Afghanistan. So इसलिए अगर और over time you know drones जो यूज किए हैं रशिया ने इन यूक्रेन वो ईरान से आए थे। एंड रशिया ने uh, बहुत सारे आर्म्स बहुत सारी चीज़ें मिसाइल्स वगैरह उनको दिए हैं ईरान को। ऐसे ही चाइना ने भी दिए हैं। तो uh, मेरी नज़र में the reason why this has escalated so much is because both China and Russia are in a very precarious position because उनको उनको ये लगता है कि this is a time when something needs to happen and ये ये एक जगह से रिपोर्ट नहीं आ रही। इनफैक्ट जर्मन जो डिफेंस मिनिस्ट्री है they they had prepared a very secret document जो लीक हो गया, जिसमें वो सारी डिटेल थी कि कैसे Russia is already planning to attack like one of the NATO forces और उन्होंने ये बताया कि कैसे ये एस्केलेट होगा ये वॉर एंड 2024 के एंड में उन, उनके प्लानिंग के हिसाब से वो शुरू होना था और 2025 में वो पीक पे जाएगा। वहाँ जो आ, वो रशिया का एक एरिया है जहाँ पर वो अटैक जहाँ से वो अटैक शुरू करेंगे। इनफैक्ट पुतिन अभी पीछे एक डेढ़ महीने पहले वहाँ गया भी था।
हम्म।
सो मैं ये बता रहा हूँ कि जो वेस्ट की बहुत सारी कंट्री हैं जैसे एस्टोनिया है Estonia was part of the Soviet Union उसके भी जो आर्मी के जो चीफ्स हैं जो इंटेलिजेंस चीफ्स हैं they are also predicting that like Russia is about to start a war. So ये सब जो uh, चीजें हैं पीछे से काफी uh, चल रही थी। तो I am not surprise कि उनका कोई एक प्रॉक्सी या उनका कोई एक साथी uh, ने इस चीज को आगे बढ़ाने की कोशिश की है because वो खुद तो खुद तो यूक्रेन में बिजी हैं and they are fighting themselves. वहाँ पर जो अ, जो झगड़ा है वो एक खास डायरेक्शन में जा रहा है, उसका भी एक खास रीजन है कि क्यों यूक्रेन में ही लड़ाई हुई, वो, वो क्यों रशिया के खिलाफ ही लड़ाई हुई।
जी।
Because see the thing is के you know कई बातें बड़ी अजीब सी निकली हैं पीछे। जैसे बाइडन ने कहा कि अ, हम रशिया पे अटैक करेंगे या हम पुतिन की रजीम चेंज करेंगे। तो मेरे को बड़ा मेरे को बड़ी हैरानी होती थी कि रशिया ईरान नहीं, लाइक रशिया इराक नहीं है और पुतिन सद्दाम हुसैन नहीं है।
हुँ। ठीक है।
आप, आपको इराक में शक था कि डब्ल्यू एम डी उस, उसके पास है या नहीं है।
हुँ, एग्ज़ैक्टली। हुँ।
रशिया में आपको कोई शक नहीं है। सद्दाम सिर्फ थ्रेटन करता था कि मैं ये मैं अटैक करूंगा। इनफैक्ट उसने तो पूरी तरह से कभी थ्रेटन भी नहीं किया था। पुतिन पुतिन ने कहा है कि मैं अटैक करूंगा और उसके पास पूरा वेयरविदॉल भी है अटैक करने का।
हुँ।
आप जो सद्दाम के साथ कर रहे थे आप वो पुतिन के साथ नहीं कर सकते। पर इन्होंने ऐसी बेवकूफ़ी की है पिछले दो तीन सालों में, इन्होंने यही बेवकूफ़ियां की हैं। अब सिचुएशन इस इस नहज पे आ गई है कि जो पुतिन है और चाइना, सी चाइना का इंटरनल एक इम्प्लोजन हो रहा है of the economy, and China really needs to help itself to do something. For China the only way out is outside.
hmm.
अंदर से वो अपने आप को तभी संभाल पाएगा जब वो बाहर कुछ करेगा, क्योंकि अंदर से तो वो टूट रहा है। अगर उसको देखें, उसकी इकोनॉमी देखें, क्योंकि इसके तीन मेजर कंपोनेंट्स हैं उसके इकोनॉमी के जो मैं मानता हूँ।
हुँ।
एक तो है मैन्युफैक्चरिंग, एक है रियल एस्टेट और एक है बैंकिंग, बैंक्स जो हैं।
हुँ।
और ये तीनों पॉन्जी स्कीम्स हैं बेसिकली अगर देखा जाए तो।
ठीक है।
तो हमने देखा है कि रियल एस्टेट में क्या हुआ एवरग्रांड में, उसके बैंक्स भी वो इम्प्लोड कर गए हैं पीछे। मैन्युफैक्चरिंग में वैसे ही उसका बुरा हाल है इस समय। तो that economy itself is going down. और इस इसलिए मेरा ये मानना है कि कि चाइना और रशिया इस समय they are looking at I would call a fight to the finish.
हुँ।
कौन पहले एक्शन लेता है और कितना बड़ा एक्शन लेता है। तो इसलिए हालांकि मैं मानता हूं अभी कि ये शायद इतना ज्यादा एस्केलेट ना हो एज अ वॉर, मतलब direct missile to missile attack.
ठीक है, ठीक है। जी, जी, जी।
पर आ, मैं ये भी मानता हूं कि ये जो अटैक किया ईरान ने, इसका रेपरकशन जो रेपरकशन जो होगा, जो रिवेंज लिया जाएगा, वो that will be very strong. Now that will be
कैसे कैसे क्या जो वो आपने जो रिवेंज की बात की, मैं इसमें ये भी पॉइंट ऐड करूंगा कि आपने बोला यूएस भी अंदर से टूट रहा है, आपने बोला चाइना भी अंदर से टूट रहा है, अब रशिया के बारे में भी I think शायद ये यही तरीके का चीजें निकल करके सामने आएंगी। हालांकि एक पॉइंट ये भी आया कि रशिया जो है उस समय वॉर के कारण से रशिया जो परेशान हो रहा था वो उभरा भी है because of the war. ये वॉर इकोनॉमिक्स भी उसकी अपनी एक ज़बरदस्त चीज़ रही है और जब भी कोई देश जो है वो टूट रहा होता है तो वो वॉर लेकर के आता है और वॉर से बहुत सारी चीज़ें संभल भी जाती हैं, तो उसको भी हमें समझना चाहिए। पॉइंट इज़ लाइक कि अभी आपने जो बोला कि रिवेंज बहुत खतरनाक होगा। सो ये अ, ये जो किस तरीके का हो सकता है अगर हम because दो दिन से लोग, पत्रकार लोग जो है वो लिख रहे थे आज की रात भारी हो सकती है, आज की रात भारी हो सकती है। अब दो दो रातें तो निकल चुकी हैं, ठीक है, आज शाम को हम इसे अब पोस्ट करेंगे। सो आप कौन, क्या भारी होगा ये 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 जो होगा ये भारत के इलेक्शंस के ड्यूरिंग में या समथिंग लाइक?
हाँ, मेरे हिसाब से आई थिंक जल्दी होगा, क्योंकि अ, ऐसा नहीं होगा कि बहुत देर बाद हो, क्योंकि उससे कोई फायदा नहीं होगा। ऐसा भी नहीं होगा कि ना हो, क्योंकि अगर नहीं हुआ तो they they will be giving a clean chit to Iran कि वो कभी भी और भी सेम चीज कर सकता है। पहले ही उन्होंने हमास से अटैक किया है, जो मेरे नज़र में ट्वेंटी सिक्स इलेवन जो मुंबई अटैक था उसी का एक वर्जन था। तो ये अगर अनपनिश्ड गया ये अटैक जो उन्होंने किया है, क्योंकि आ, आ, ये कहना आसान है कि 170 मिसाइल्स फेंक दिए, 120 you know drones फेंक दिए, अब बैलिस्टिक मिसाइल्स, उसको सहना और समझ पाना आ, बहुत मुश्किल है, बिकॉज ब्रिटेन के पास, like I don't know, I don't think उसके पास आयरन डोम है या बहुत सारी और कंट्रीज के पास।
जी।
अगर उन्होंने बाकी किसी कंट्री पे सेम अटैक किया तो तो इसलिए मेरी नज़र में आई थिंक, तो ये मेरा पर्सनल विचार है, जो जो मैं देखता हूँ एक कोवर्ट अटैक होगा, एंड इट कोवर्ट तो होगा but it would be very obvious कि ये अटैक कहाँ से हो रहा है।
बिल्कुल।
एंड मेरी नज़र में ये अटैक इंटरनली विद इन ईरान हो, uh, होगा, and that would be, it could be either in a very uh, major installation or major uh, group of the Iranian establishment.
Okay.
Internally उनको, क्योंकि सी द थिंग इज कि ठीक है उनका रेवोल्यूशनरी गार्ड और वो पूरा एपरेटस जो है जो इंटरनली वो यूज़ करते हैं और बाहर भी वो यूज़ करते हैं, पर आ, ये मैं बड़े सालों से मैं ये मानता था कि अगर आज ये सारे जो उनके आयतुल्लाह और जो मौलानाज हैं उनको अगर निकाल दिया जाए, जो टॉप का जो एस्टेब्लिशमेंट है, तो आज आ, मैं ये ऐसा कहता था कि 40 to 45% of Iran would convert back to Zoroastrianism.
जी।
तो पिछले साल मेरी एक ईरानियन लेडी से बात हो रही थी, तो मैंने कहा कि मेरा ये मानना है कि 40 to 45% of Iran Iranians will convert back to Zoroastrianism. कहती है no you are totally wrong. I said really? तो she said it will be 90%.
<laughs>
सो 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 जो मैं कह रहा हूँ वो ये है कि इन फैक्ट अभी रिसेंटली मैं देख रहा था कि इवन एक किसी यूरोपियन सिटी में Iranians were actually supporting Israel.
Hmm.
Iranians themselves, because Iranians जो जो बाहर रहते हैं और जो इवन अंदर अंदर वालों की तो मजबूरी है, पर जो बाहर रहते हैं वो तो चाहते हैं कि ये पूरी एस्टेब्लिशमेंट निकल जाए वहां से ताकि वो जी पाए फिर से। अगर ईरान को चेंज करना है तो सबसे सुंदर और टिकाऊ तरीका ये है कि उसकी एस्टेब्लिशमेंट को निकाल दिया जाए। अगर उसकी एस्टेब्लिशमेंट निकाल दिया जाए तो वो ईरान वैसा नहीं रहेगा जो कि एक थ्रेट हो किसी के लिए। But then for US and other such uh, countries that would not be desirable also, because फिर जो वॉर है और जो प्रॉफिट मेकिंग फ्रॉम वॉर है वो चली जाएगी,
hmm. hmm. हम्म।
इसलिए उसका रहना भी जरूरी है। तो इसलिए I think ये एक तरह का एक डेलिकेट वो ऑपरेशन मैं मैं सोच सकता हूँ। मतलब I have no like interaction with any intelligence or anything like that. It's my understanding and you know of things of the situation.
नहीं, exactly, exactly.
मेरी नज़र में ये ये अटैक जो होगा वो कोवर्ट होगा और इंटरनल टू ईरान होगा, either on installations or on people, मतलब very influential, very important top establishment people. That is how I see it, but it won't be like missile attack because उसका कोई मतलब ही नहीं है। और मिसाइल अटैक हुआ भी तो किस पे होगा, because uh, वो आप खुद अपनी पाँव पे कुल्हाड़ी मार रहे हो, क्योंकि जो ईरानियन लोग आपके साथ हैं वो आपके खिलाफ हो जाएंगे।
हुँ।
तो इसलिए अगर मारना है उनको, अगर मिसाइल भी मारना है तो मिसाइल उस जगह पे लगेगा जहां पर ईरान के जो एस्टेब्लिशमेंट है वो वहां रहती हो, तो तो मतलब
हुँ। ठीक है, जहाँ जहाँ से उनको फ़ायदा है डेफ़िनिटली आपने सही बात कही कि अगर वो खुद कह रहे हैं कि 90% जो है वो कन्वर्ट हो जाएँगे, तो आप उन लोगों को कैसे अ, अपने विरुद्ध कर सकते हैं। सो सो भारत जो है वो अ, हम लोग अब देख रहे हैं कि आपने कहा कि ये जल्दी होगा, ज़्यादा देर नहीं होनी चाहिए। लेकिन अ अ, अभी इस समय इंडियन मैं एक बैठा था अभी तो बात हो रही थी कि भाई अ, इलेक्शंस होते हैं तो 1 सप्ताह में चीज़ें बदल जाती हैं, 1 दिन में भी चीज़ें बदल जाती हैं। तो जब भारत किसी को सपोर्ट कर रहा है और अभी और हम लोग कई बार ये भी देखते हैं देश जी कि लोग छोटी-छोटी बातों पर नाराज़ हो जाते हैं, किसी के साथ में मुँह फुला के बैठ जाते हैं कि इसने मेरे साथ में ऐसा कर दिया, इसने मेरे साथ में वैसा कर दिया। इट इज़ लाइक दैट कि हम वसुधैव कुटुंबकम की डेफिनिटली बात करते हैं, लेकिन अगर हम 100 लोगों को इकट्ठा करें तो उनके घरों में केसेस चल रहे होते हैं। सो ये भी एक बड़ा एक आयरनी है।
हम्म।
ऐसे में अमेरिका ने आपने कहा कि पाकिस्तान जो है वो इट्स अ प्रोजेक्ट लाइक कि बना के रखा कि भारत पाकिस्तान के बीच में बना के रखा जाए, उधर दूसरी जगह गाजा जो है वो बना के रखा जाए।
हम्म।
सो नॉर्थ कोरिया को भी न्यूक्स जो है वो दिए गए, ये सब कुछ किया गया। लेकिन भारत किसी से गुस्सा होकर नहीं बैठ गया कि तुमने हमारे साथ में ऐसा नहीं ऐसा किया तो हम तुम्हारे साथ में बात नहीं करेंगे, और नाक फुला कर की मुंह, और it's not the Modi politics. So Israel में और Iran में ये हो रहा है, हम गैस रशिया से भी खरीदते हैं, हम चाइना के साथ में भी हमने ना व्यापार बंद नहीं किया है, और हम यूएस के साथ में भी अपने रिलेशंस कायम रखे हुए हैं। सो भारत का भूमिका क्या रहने वाली है यहाँ?
सो भारत की भूमिका जो है, जैसे मैंने कहा कि भारत के लिए दोनों इंपॉर्टेंट है, Israel भी इंपॉर्टेंट है और Iran भी इंपॉर्टेंट है। ना इस सब चीज़ों में क्या है क्या कि कि भारत एक ऐसी पोजीशन पे आ रहा है। सी इंडो पैसिफिक में तो भारत ने एक अपना वर्चस्व बना लिया है। वहाँ पर अगर जब इंडो पैसिफिक जब डिस्कशंस होती हैं, चाहे क्वाड की हो चाहे किसी या वो किसी और चीज़ की हो, तो इंडिया लीड करता है। इंडिया लीड इसलिए करता है क्योंकि इंडिया के पास ऑप्शंस हैं। जैसे for example, India has a very strong position around the Strait of Malacca. India has also created bases in Mauritius. It was going to create base in Seychelles, but वो नहीं हो पाया। Uh, ऐसे ही इंडिया ने you know like Oman में एंड मोज़म्बिक में अपने बेसिस बनाने uh, की कोशिश की और बनाए भी हैं। तो इंडिया जो है वो एक जब जाता है किसी जगह पे एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से जाता है, खासतौर इंडिया वो इन लाइक इंडो पैसिफिक एरिया में। Now Indo Pacific is the main waterway, trade way, right? Choke points, major choke points हैं। uh, जब 2014 से पहले की अगर हम uh, uh, जो इंडिया की जो नेवल स्ट्रैटेजी अगर उसको देखें, जो डॉक्यूमेंट था, और उसके बाद का देखें, तो उसमें ज़मीन आसमान का फर्क था। पहले था कि हम हम ना वो उसको टर्म भी ऐसे कर रखा था कि जैसे हम किसी से परमिशन मांग रहे हैं, you know like trying to do this. जब 2014 के बाद की जो नेवल स्ट्रेटजी आई उसमें कहा था ensure that the the Indo Pacific like region and Indian Ocean is secure and strong, मतलब हम ये इंश्योर करेंगे ये ठीक रहेगा। तो उसका एक टोन भी अलग थी, उसका एक विजन भी अलग था, और उसके लिए जो रिसोर्सेज थे वो भी अलग थे।
हम्म।
तो इसलिए एक मेजर एरिया में जो हमारा होना चाहिए था, हमेशा से था, और हमने लूज कर दिया और हम दोबारा वापस आने की कोशिश कर रहे हैं तो वहां इंडो पैसिफिक में। इसीलिए जब हम जाते हैं एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से जाते हैं, दैट इज वाई चाहे वो इंडिया हो, लाइक यूएस हो, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे वो जापान हो या चाइना हो, वो थोड़ा uh, एक एक खास लहजे से बात करता है। मतलब इट इज नॉट कि कि हम किसी से मांग रहे हैं ये चीज, हमें ये पोजीशन दी जाए, हम इमेज नहीं बना रहे। ये इमेज बनाने वाली बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपने एक पीआर एजेंसी बना ली तो आपको वो वो कुछ बढ़ा देगा, ऐसा नहीं होता। कोई you know वो, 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 वो दो कौड़ी की आपको लाइक इज्जत नहीं देता अगर आपके पास इज्जत कमाने के लिए स्ट्रेंथ ना हो तो।
Exactly, very right.
तो इसलिए जब हम जब मोदी जी जब जाते हैं Israel से बात करने के लिए, तो एक एक वहां का भी एक उनके साथ एक इक्वेशन है, ऐसे ही Iran के साथ एक इक्वेशन है। मेरी नजर में इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट में अगर हम देखें तो India will come out as the as the mediator, but more in terms of के uh, कि हम इंश्योर करेंगे कि लड़ाई ना हो। जो पोजीशन यूएस ने लूज की है ना over the last five to six years, उसने फोर्स से अपने आप को मारने की कोशिश की थी हर हर किसी को, लाइक इन तुम ये करो, तुम ये करो, तुम ये करो, चाहे उनके इंटरेस्ट में हो या ना हो।
ठीक है। हम्म।
इंडिया एक डिफरेंट तरीके से कर रहा है। चाइना वो पोजीशन में आना चाहिए था पर नहीं आ पाया। थोड़ा बहुत आया जब उसने आ, इसके इस, you know Iran और सऊदी अरेबिया के बीच में उसने कोशिश की आ, एक आ, वो बनाने की, दोस्ती बनाने की, पर वो हो नहीं पाया पूरी तरह से।
हम्म। ठीक।
तो India will start playing that role more and more of being the mediator between the different powers and being uh, being able to actually make things happen. So uh, so India का रोल जो है, हालांकि अभी ऐसा नहीं है कि हम किसी को फोर्स कर पाए कि आप ये करो या, या आप ये करो, पर ये जरूर कर सकते हैं कि उनके साथ जो रिलेशनशिप है उसको यूज करके एक सही रिजल्ट हम ला सकें। अगर इंडिया बार बार सही रिजल्ट लाता रहा, जैसे यूक्रेन की वॉर में आ, कर रहा है, जैसे जी ट्वेंटी में एक आ, उन्होंने जो गोष्ठी निकाली थी, लाइक उसमें सारे एक पेज पे आ गए।
जी।
अगर ये बार बार करता रहा तो that itself is a geopolitical strength.
तो that is where India is headed. India is not headed to so super power जब हम कहते हैं ना, और जो, uh, जो पावर कहते हैं, उसका डेफिनेशन इंडिया के लिहाज से चेंज करना होगा, बिकॉज इंडिया यूएस या वेस्ट के पैराडाइम में सुपर पावर नहीं बनने वाला और ना बन, बनना चाहिए।
हम्म।
सुपर पावर इंडिया को अपने ही एक पैराडाइम बनाकर बनना चाहिए और वो पैराडाइम बहुत डिफरेंट है, वो वो ज्यादा धर्म के अनुसार है। तो तो इसीलिए जब जब डॉक्टर जयशंकर बात करते हैं, वो ये कहते हैं we are not anti west, we are non west. दोनों में बहुत फर्क है। तो तो ये अगर तो इंडिया सुपर पावर बनेगा तो वो अपनी टर्म्स में बनेगा, वो वेस्टर्न टर्म्स में नहीं बनेगा या वेस्टर्न डेफिनेशंस के हिसाब से नहीं बनेगा।
हम्म।
इंडिया कभी अलायंसेस नहीं बनाता उस तरह से, मतलब ऐसे किसी अलायंस में नहीं घुसता, ये चाहे वो नेटो हो या कोई और हो। इंडिया सिर्फ डील्स करता है, इंडिया ग्रुप्स के अंदर काम करता है और यही डॉक्टर जयशंकर भी बोलते हैं, that is the right way to do things.
Deals की बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत ने हमेशा लोगों को, भारत का व्यापार बहुत बड़ा था, बहुत उन्नत था। अभी मैं एक शो देख रहा था, उसमें आ, किसी ने, किसी कांग्रेस की प्रवक्ता ने कहा कि भारत में उन्नीस सौ सैंतालीस में साहब सुई भी नहीं बनती थी। That was an intelligent anchor. तो उन्होंने बोला कि आ, सर ऐसा तो मत कहिए, आप जो आपको कहना है वो कहिए, भारत में बड़ी बड़ी मिलें थी, अगर भारत में सुई नहीं बनती होगी तो इतनी मिलें, इतनी बड़ी बड़ी मिलें क्या कैसे होंगी? और फिर क्यों जो शुरुआत में आपने भी बोला कि जब आपके पास कुछ नहीं होगा तो कोई क्यों आएगा आपके पास में आपको कॉलोनाइज करने के लिए, आपको लूटने के लिए? आपके पास में कुछ था और कुछ नहीं था, आपके पास बहुत कुछ था। जो आपने बोला कि अगर भारत, हम हालांकि हम ये कहते हैं कि कभी पराधीन नहीं रहा भारत, पूरे तरीके से भारत कभी पराधीन नहीं रहा, वो कोई नहीं कर पाया, लेकिन इन द टाइम बीइंग्स में भारत के किसी किसी भूखंड में कभी कहीं कभी कहीं, तो हम लोग एक लड़ते रहे लगातार। तो अपने ज्ञान विज्ञान को जिस लेवल तक हम लोग आगे लेके जा सकते थे एक्सपोनेंशियल, वो वही वहां कहीं ना कहीं रुकावटें आई हैं। तो अगर वो नहीं होता तो आज भारत अमेरिका से दस गुना बड़ी इकोनॉमी होता। ये बहुत बड़ी बात है। सो फाइनली आज की हमारी टॉक में अगर हम आगे की तरफ चलें तो ये जो शिफ्ट जो चल रहा था अमेरिका का, तो आपने बीच में आपने कह दिया कि अमेरिका टूट रहा है, चाइना भी टूट रहा है, तो कितना हम लोग पूरा प्रोग्राम करेंगे द यूएस पॉलिटिक्स पर, बट अभी ये वाला जो चंक है हम उसको थोड़ा सा फोकस कर लेते हैं पर्टिकुलरली ऑन यूएस ओनली कि क्या वहां पर चल रहा है, बिकॉज कहा तो यही जाता है कि जो भी कुछ हो रहा है उसके पीछे समवेयर इज यूएस। प्लीज।
<laughs> तो आप आ, तो आपका प्रश्न लाइक यूएस के बारे में कि यूएस में जो चल रहा है वो क्या हो रहा है, तो यूएस,
जी। हम्म। कितना टूट रहा है यूएस, कितना टूट रहा है? आपने जो बोला था कि यूएस टूट रहा है, सो
हाँ, तो ऐसा हुआ है कि जो डिविजन्स हैं वो बहुत बहुत स्ट्रांग हुई हैं और इतनी स्ट्रांग हो गई हैं कि अगर आप देखो कैलिफोर्निया की जो हालत है इस समय, वो दिन पर दिन खराब होती जा रही है। मतलब हालत ये हो गई है कैलिफोर्निया में, लॉज हैं इनफैक्ट कैलिफोर्निया कुछ और स्टेट्स में कि अगर 900 डॉलर से अगर कम की चोरी कोई करे तो उस उसको आप पकड़ नहीं सकते और जेल में नहीं डाल सकते। बहुत सारे स्टोर्स जो हैं उसमें चोरियां ओपन चलती हैं, ओपन आते हैं, चोरी करते हैं और चले जाते हैं और कोई उनको पकड़ने वाला नहीं है, सिर्फ वीडियो बना बना के सोशल मीडिया पे डालते हैं। वहाँ ये हालत हो गई है कि इवन मेजर एरियाज में, आ, मैं काफ़ी यहाँ घूमा हूँ यूएस में, कैलिफोर्निया में खास तौर पे मैंने देखा है, कुछ एरियाज ऐसे हैं जो काफ़ी अपस्केल हुआ करते थे, वहाँ पर जो बर्गर जॉइंट्स हैं वो बंद हो रहे हैं इसलिए क्योंकि वहाँ पर वो जब लोग अंदर बैठ के खाना खा रहे होते हैं, बाहर लोग उनकी कारें चोरी करके ले जाते हैं। तो हालत यहाँ तक आ गई है और वहाँ आप बोल नहीं सकते इन सब चीज़ों के बारे में। अगर बोलोगे तो आपको वो रेसिस्ट बोलना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए बहुत सारे रिपब्लिकन्स हैं जो ऐसे एरिया से, you know, पिछले एक दो सालों में कोविड एक रीजन था, बट एक ये भी रीजन था पॉलिटिकल कि क्यों एक्सोडस हुआ है from from California, from New York to places like say Georgia या टेक्सास या फ्लोरिडा, बिकॉज यहाँ रिपब्लिकन ज्यादा हैं। पहले ये ब्लू और रेड स्टेट्स होती थी और कुछ पर्पल स्टेट्स होती थी। रेड मतलब रिपब्लिकन, ब्लू मतलब डेमोक्रेटिक। हुआ ये है कि ये जो कलर्स जो में जो शिफ्ट आया है ये इतना स्टार्क हो गया है कि कि अगर वो देखा जाए तो बड़ा क्लियर एक डिवाइड है यहाँ यूएस के बीच में। जो सी अगर आप ये देखें जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप को टारगेट किया गया था, आप आप डोनाल्ड ट्रंप से सहमत हो या ना सहमत हो, but he was a president of United States.
हम्म। Simple.
Almost 50% people had voted for him.
Yes.
Half of the the entire you know population had voted for him.
बिल्कुल।
उसको आपने डी प्लेटफॉर्म कर दिया while he was a sitting president from Twitter and other places. ये ये करना, ये कहना आसान है, आपका करना उस समय वो ठीक है आपने कर दिया, पर इसके रेमिफिकेशन बहुत तगड़े होंगे। और हुआ क्या है कि पहले तो ये सिर्फ एक तरह की, इसको कहते हैं वो आपने कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है ये, पर अब कॉन्स्पिरेसी थ्योरी नहीं रही बिकॉज आफ्टर ट्विटर फाइल्स जो एलन मस्क ने निकाली ट्विटर फाइल्स, उसमें बहुत क्लियर था कि जो एफबीआई है that was working with Twitter and Facebook on the command of Democratic Party to deplatform the Republicans and other conservative people.
जी, जी।
एक मैं एक इसका हमेशा एग्जांपल देता हूँ। मैंने इसके मैंने यूएस की जो पॉलिटिक्स है और जो यहाँ जो डिफरेंट जो प्रेशर्स जो हैं और जो फोर्सेस हैं उसके बारे में मैंने काफ़ी डिटेल में डिफरेंट एंगल से अपने न्यूज़लेटर में लिखा है। एक एग्जाम्पल है जो मेरे को बड़ा स्टार्क लगता है, वो है एक कंपनी है, उसका नाम है Gab dot com, G A B dot com. Gab dot com conservative और जो राइट विंग जो जो क्रिश्चियन इकोसिस्टम है उसको केटर करता है।
हम्म।
इनको, इन लोगों को जिनको ट्विटर से फेसबुक से निकाल दिया गया, वो गैब डॉट कॉम पे जाके अपने अकाउंट्स बनाते थे, वहां डिस्कशन चलती थी। गैब डॉट कॉम का जो सीईओ था उसको उन्होंने वीजा, मास्टर कार्ड और बैंक से निकाल दिया, डी प्लेटफॉर्म कर दिया, कैंसिल कर दिया, उसकी होस्टिंग कैंसिल कर दी।
ओके।
उसने क्या किया, he created his own Christian ecosystem and all the hosting server farm उसने खुद का लगाया, उसने खुद का एक एक इकोनॉमिक you know backup शुरू कर दिया, उसने खुद के अपने uh, अपने ही बैंक्स, अपना ही वो सब लाइक बनाना शुरू कर दिया। And he also has an ad system for his own this thing, just like Google Ads, because वहां से भी उसको निकाल दिया गया था।
ओके।
सोचने वाली बात यह है कि ये एक पैरेलल इकोसिस्टम क्रिएट किया जा रहा है यहाँ पर, which is a right wing Christian ecosystem. Difference between Indians and the Americans is this, अगर इंडियंस के साथ, जैसे हिंदूज के साथ जब ऐसा हुआ था ड्यूरिंग नेहरू's टाइम, जब आरएसएस को प्रोसिक्यूट किया था, तो सारे चुप होके बैठ गए थे।
हम्म।
अंदर सबको समझ में आ रहा था कि क्या है। जब राइट टाइम आया तब तब लोगों ने बाय डेमोक्रेटिक मींस चेंज लाए।
हम्म।
यहां पर ऐसा नहीं होता। यहाँ पर घर घर में गन्स हैं, गन्स भी छोटी मोटी नहीं, ऑलमोस्ट ए के फोर्टी सेवन टाइप की you know guns हैं लोगों के पास। तो आप उस पॉपुलेशन, वो पॉपुलेशन कहती है कि अगर आप हमें यहाँ नहीं अगर वो दोगे जगह, तो हम अपनी एक जगह बना लेंगे, because they are brought up in that mindset कि अगर गवर्नमेंट टिरानिकल है, it is okay to have your own guns and everything, because second amendment का, का मतलब ही ये था कि हम अपनी गन्स इसलिए रखना चाहते हैं कि अगर गवर्नमेंट टिरानिकल हुई कभी तो हम गवर्नमेंट को अटैक कर सकते हैं।
hmm. हम्म।
तो आप ये सोचिए कि ये पिछले दो तीन सालों में जो इम्पैक्ट हुआ है ऑफ पॉलिटिकल डिवाइड, वो इस तरीके का हो गया है कि it is not just ideological difference, there is an ecosystem difference that has been created.
Hmm.
You understand? और uh, मैंने uh, पता नहीं आपके uh, जो ऑडियंस हैं उन्होंने वो फॉलो किए कि नहीं किए जब रिपब्लिकन प्राइमरीज हो रही थी, तो एक विवेक रामास्वामी जो इंडियन अमेरिकन है, लाइक वो वहाँ थे।
हुँ। जी।
थर्ड डिबेट के अंदर उनकी ओपनिंग थी, ओपनिंग जो स्टेटमेंट थी मेरी नजर में that that will become the the biggest you know factor for change within the US politics. और मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि उन्होंने उस समय बड़ा क्लियरली बोला कि ना ही सिर्फ ऐसा नहीं है कि डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पार्टी में एक डिफरेंस है, उन्होंने कहा कि even within Republican Party there is a deep state and there is a non deep state, the challenger to that deep state.
hmm.
उन्होंने कहा जो रिपब्लिकन एस्टैब्लिशमेंट जो है, including Nikki Haley and other people, were part of that deep state. उन्होंने डेफिनेशंस को चेंज कर दिया, उन्होंने पर्सपेक्टिव चेंज कर दिया कि ऐसा नहीं है कि दो पार्टीज अलग अलग हैं and they are either this way or that way, ऐसा नहीं है, there are different groups. तो उन्होंने जो एक तरह का प्रस्ताव रखा वो ये था कि there are challengers to deep state which is Vivek Ramaswamy and Donald Trump, the others are the deep state.
Hmm.
You understand the difference?
great, Great, बहुत बढ़िया।
So so ये हुआ कि उसके बाद से ये तरह you know जो वो रोना मैकडोनल्ड थी, uh, वो जो उनकी चेयर थी रिपब्लिकन पार्टी की, she she had to finally resign and go. इस इस तरह से ये जो चीजें हैं ये विद इन रिपब्लिकन पार्टी भी एक तरह का डिवाइड बना है और उसमें ट्रंप विक्टोरियस हुआ है despite the fact that the entire establishment and deep state was backing Nikki Haley. So जो इकोसिस्टम जो जिसकी मैं बात कर रहा था, which was actually uh, you know being created as an alternative, has backed Donald Trump so much that it has beaten down the challenger from the deep state, which is uh, Nikki Haley. Next uh, is the the main elections. Both sides are very uh, मेरी नजर में बहुत मिलिटेंट uh, हैं। अगर तो डोनाल्ड ट्रंप जीता तो जो दूसरी साइड है वो वो अभी आपने देखा होगा एक रिद्धि पटेल I think नाम की वो महिला है जिसने ओपनली थ्रेट किया था, थ्रेटन किया था कि you know आपको मर्डर करेंगे और बाद में उसको जेल हुई अभी।
जी।
वो mentality is actually very prevalent on the left side.
On the right side also हमने कैपिटल वो कैपिटल राइट्स जो हमने देखे थे वो थे, और विवेक रामस्वामी ने बड़े क्लियरली बोला था कि that is just a walk in the park because of what I can foresee happening if this election is also uh, uh, taken away, if there is like interference in this election. वो इंटरफेरेंस ऑलरेडी हो रही है because जो चार्जेस जो हैं वो लीगली इतने टेनेबल नहीं हैं you know Trump को हटाने के लिए, but the entire ecosystem is behind it. So and people understand, ऐसा नहीं है कि उनको समझ में बात नहीं आती। मैं ये कहना चाहता हूं कि इस पूरे परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो आप ये ये देखोगे कि जीत किसी की भी हो, दूसरी तरफ मिलिटेंट जो आ, जो उनका जो चैलेंज जो होगा दूसरी साइड को, वो बहुत स्ट्रांग होगा।
हम्म। ठीक है।
तो ये मैं कहने की, तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि इलेक्शन के बाद बहुत बहुत टफ हो जाएगा।
बहुत बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है। नहीं एग्जैक्टली। और आपने जो ये, मैं इसको यहाँ पर ऐसे भी देखता हूँ कि अभी इस समय जो खबरें आ रही थी कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बाइबल के नाम पर वोट की बात कर रहे हैं, क्रिश्चियन उसकी बात कर रहे हैं। तो आपने जो ये गैप कंपनी के बारे में बोला और क्रिश्चियन इकोसिस्टम बनाने का प्रयास किया, तो वहां से लेकर के कि अगर वही उसी के कारण से हम लोग आगे बढ़े थे, तो let's talk about that now, उसी के बारे में बात करें। और वो राइट विंग क्रिश्चियन इकोसिस्टम को डोनाल्ड ट्रंप शायद ये एक रीजन हो सकता है कि जिस तरीके से निकाल के बाहर लेकर के आया था वो इकोसिस्टम, तो वही जो है वो वर्क करेगा। शायद ये इकोसिस्टम अब दुनिया भर में काम करेगा और हम लोगों को भी इसे समझना चाहिए because here we are in the elections. यहाँ भारत में हम लोग भी इलेक्शंस में हैं और जो लोग ये कहते हैं कि आम आदमी पार्टी को इस तरह से ईडी, सीबीआई वगैरह ऑल, आप ये समझ लीजिए कि आप किस इकोसिस्टम में रहना चाहते हैं, किसके कारण से आप कुछ बोल सकते हैं, जबान खोल सकते हैं, वो आपको बचाएंगे या नहीं बचाएंगे मुझे ये नहीं पता, लेकिन इतना पता है कि उनके कारण से आप किसी न किसी तौर पे बचे हुए अवश्य हैं। सो uh, ये काफी इंटरेस्टिंग बातें आपके साथ में हुई हैं और आज Israel और uh, Iran के मद्देनजर हमने uh, पूरे विश्व को थोड़ा समझने का प्रयास किया है जो उस समय चल रहा है।
हम्म।
आपके साथ निरंतर uh, बातें जो हैं वो चलती रहेंगी। देश जी, I hope कि आज के इस डिस्कशन में कोई अच्छे इंसाइट्स हमारे दर्शकों को मिले हैं और uh, आपको भी आनंद आया होगा डेफिनेटली। सो <laughs>
हाँ, मेरे को बहुत अच्छा लगा। So I think it was very बहुत इंटरेस्टिंग एक डिस्कशन रही। तो थैंक यू सो मच मेरे को बुलाने के लिए।
Thank you, thank you Desh ji. और मैं सभी दर्शकों से निवेदन करूंगा, it is Jamboo Talks, it is Jamboo Thoughts. इस विचार को अधिकार के साथ में ग्रहण कीजिए। Do subscribe the channel, bell icon activate करें जिससे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। कमेंट जरूर कीजिएगा बिकॉज उसी से हमें मालूम चलता है कि आपका डिस्कशन में किस तरीके से इंटरेस्ट जो है वो बन रहा है और आप क्या और नया सुनना चाहते हैं वो भी इसके बारे में भी थोड़ा बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इतना ही, बस खाली इतना। आप मेंबर बन सकते हैं चैनल के अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहें। अभी के लिए इतना ही। नमस्ते, जय Shri Ram.
No,
Thank you Desh ji, thanks for coming. नमस्ते।
thank you so much.